इंडिया और न्यूजिलेंड के बीच पहला टीबीस मैच आज विराट कोहली की टीम इंडिया न्यूजिलेंड से एक दिवसीय सीरीज जीतने के बाद मिहमान टीम के खिलाफ भुदवार को यहां फिरोजशाह कोटला मैदान में होने वाले पहले टीबीस अंतराश्ट्रिये मैच में बाएं हाथ के तेज गेंदबाज आशीश नेहरा को विजी विदाई देने के एरादे से उतरेगी दिल्ली के नेहरा ने हाल ही घोशना की थी कि एक नवंबर को दिल्ली में होने वाला यहां मैच उनका आकरी मैच होगा और इसके बाद वे हैं अंतराश्ट्रिये क मैच के लिए टीम में शामिल किया है और उनके अंतिम एका दश में खेलनी का फैसला कप्तान विराट कोहली और टीम प्रबंधन पर छोड़ दिया गया है राश्ट्रिये चेमन करता प्रमुहिं इसके प्रसाद ने टीम की घोशना करने के बाद सपष्ट गिया था कि नेहर ने बोर्ड से विदाई मैच के लिए नहीं कहा था और वे अंतिम में का दश में खेलते हैं या नहीं इसका फैसला टीम प्रबंधन करेगा नेहरा ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टीबी स्टीम का हिस्सा थे लेकिन उन्हें कोई मैच खेलने का मौका नहीं मिल पाया था अर ती कि यदि उन्हें ऐसा मौका मिलता है तो यह उनका धरेलू मैदान होगा और उनके सामने अपने दिल्ली के दर्शक होंगे भारत और न्यूजिलंड के बीच इस फॉर्मेट में कुल पांच मैच हुए हैं और सभी में मेजबान टीम को हार का सामना करना पढ़ा है इन 45 रन से उसकी हार हुई थी दिल्ली के कोटला ग्राउंड पर ये पहला टीड़ट होगा इस ग्राउंड पर बाकी दोनों फॉर्मेट में भारत ने बावन मैच खेले हैं जिन में से 25 जीते और 12 हारे हैं 14 मैच ड्रॉपर खत्म हुए दोनों टीमें भारत विराट कोहली रोह अमत से राज, आशीश निहरा, अक्षर पटेल और लोकेश राहुल में से, यूजी लैंड, केन विलियमसन, ताडिड एस्टल, ट्रेंड बोल्ट, ताम ब्रूस कोलन डिग्रांड होम, मार्टिम कुप्टिल, मैट हेन्री ताम लेथम, एडम मिलने, कोलन मुन्रो, हेन्री निकोल्स, ग्लेन फिलिप्स, मिशेल सेंटनर, इश सोडी और तिम साउथी में से, फिलाल आज के लिए बस इतना ही, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो, तो इस पर लाइक का बटन जरूर दबाएन, और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेर करें, और इस चान बी फोर बढ़का एपल, सी से छोटका